देश में साल 2021 का पहला चंद्र ग्रेंड आज लगने जा रहा है जोतिश शासर के मुताबिक ग्रेंड के दिन किये गए दान का विशेश महत्व होता है इसलिए हर ग्रेंड के बाद दान जरूर करना चाहिए इससे जंदगी की परिशानियां भी दूर होती है और दुखों से मुक्ति मिलती है आये जानते हैं कि चंद्र ग्रेंड के बाद किन चीजों का दान करने से क्या लाब मिलता है जोतिश शासर के मुताबिक चंद्रग्रहन के दिन सफेद वस्तों का दान करना जरूरी होता है इसके पीछे कारण ये कि चंद्रमा का रंग भी सफेद है इसलिए इस रंग की वस्तों दान करने से चंद्रदोश से रहत मिलती है ऐसे में चंद्र ग्रहन के दिन चावल का दान जरूर करें। मानेता है कि चावल का दान करने से घर में हमेशा धन धाने का भंडार भरा रहता है। इसके लबाद दूद का दान करना भी शुब माना जाता है, चंद्र ग्रहन के बाद दूद और दही का दान करने से माता लक्ष्मी और भगवान नरायन के कृपा प्राप्त होती है। चंद्र ग्रहन के बाद चांदी का दान करने से बुद्धी तेज होती है। इसके लिए चांदी के आभूशन, सिक्के या फिर चांदी के बरतन दान में दिये जा सकती है। चंद्र ग्रहन के बाद शक्कर का दान करने से देवी देवता प्रसन होकर आशिरवात देते हैं, इससे व्यक्ति पर ग्रहन का नकरात्मक प्रभाव नहीं पड़ता है। ज्यादतर ग्रहन के बाद तिल का दान करने की सलहाती जाती है, ये दान संपत्ती विवाद से छुटकारा दिलाता है, जोतिश शासर के मुताबिक अगर जीवन से परिशानियां खत्मोने का नाम नहीं ले रही हो, कभी संपत्ती विवाद तो कभी कारेशित्र में धन तो ऐसे में राहत पाने के लिए ग्रहन के दिन तिल का दान जरूर करें, मानेता है कि ये दान संपत्ती विवाद से छुटकारा दिलाता है, इस खबर में फिलहाल इतना ही, ऐसे ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें, तेजस 24 नियोज